नमस्कार, बहस का नंबर वन शो Taal Thok Ke आप सभी देख रहे हैं और आज मैं आपके साथ अमन चोपड़ा जुड़ा हूं पाटन से, क्योंकि गुजरात जो है वो खबरों में है और अब पांच बज चुके हैं, मतलब पंद्रह घंटे का वक्त बाकी है पहला वोट पड़ने में। सुबह आठ बजे से मतदान होगा, पांच बज चुके हैं, पंद्रह घंटे का वक्त बाकी है। लेकिन उससे पहले गुजरात में क्या सुपारी वाली पॉलिटिक्स हो रही है? मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मणिशंकर अय्यर के, कांग्रेस नेता मणिशंकर अय्यर के दो साल पुराने वीडियो का हवाला देकर मणिशंकर अय्यर पर यह आरोप लगाया कि वो मेरी यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुपारी देने के लिए पाकिस्तान गए थे। यह पूछा प्रधानमंत्री ने कि उस वक्त क्यों नहीं कार्रवाई की गई जो अब तुरंत कार्रवाई कर दी गई। हालांकि कांग्रेस ये जवाब दे रही है कि हमने कार्रवाई की है, अब बीजेपी अपने बदजुबान नेताओं पर कार्रवाई करके दिखाए। लेकिन सवाल यह भी है कि क्या सिर्फ दिखावे के लिए कार्रवाई की गई है? क्योंकि पहली बार नहीं है, इससे पहले लहू पुरुष कहा गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, चाय वाला कहा गया था, तब किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं की गई थी। ना सिर्फ मणिशंकर अय्यर बल्कि राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, तमाम गांधी परिवार के बड़े नेता, मौत के सौदागर, धर्म की दलाली, ये तमाम तरह के शब्दों का इस्तेमाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कर चुके हैं, लेकिन उन पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं। मणिशंकर अय्यर पर कार्रवाई, मतलब साफ है कि वोट खिसकने का डर था, क्या इसी वजह से कार्रवाई की गई है? ये तमाम सवाल, इसके अलावा क्या कुछ और सवाल रहेंगे Taal Thok Ke में जो हम आज पूछने जा रहे हैं, वो एक बार हम आपको बता देते हैं, क्योंकि कई तरह के सवाल आज हम जानने की कोशिश करेंगे। जिसमें पहला सवाल, क्या गुजरात चुनाव में अब सुपारी वाली सियासत हो? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। क्या मणिशंकर अय्यर ने वोटिंग से पहले कांग्रेस की सुपारी ले रही है? लेकिन मणिशंकर अय्यर नहीं, कपिल सिब्बल भी है इस लिस्ट में, बहुत नेता हैं जो कांग्रेस को हराने पर तुले हैं। गुजरात के चुनाव में पाकिस्तान वाली पॉलिटिक्स हो रही है क्या? जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रास्ते से हटाने की बात की मणिशंकर अय्यर ने, मणिशंकर अय्यर पर एक्शन क्या कांग्रेस का दिखावा है या वाकई मिसाल, जिस बात का जिक्र कांग्रेस पार्टी कर रही है? और इसके अलावा जब कांग्रेस पूछ रही है कि हमने कार्रवाई की है, बीजेपी अपने बदजुबान नेताओं पर अब कब कार्रवाई करेगी?
હું પ્રધાનમંત્રી બન્યો પછી આ ભાઈ પાકિસ્તાન ગયા હતા. પાકિસ્તાનના લોકો જોડે મીટિંગ કરી છે અને સોશિયલ મીડિયામાં એ મીટિંગનો બધી વાતો સંભળાય છે. પાકિસ્તાનના લોકો જોડે બેસીને ચર્ચા કરે છે કે હવે મોદી આવી ગયા છે, જ્યાં સુધી મોદીને રસ્તામાંથી નહીં હટાવો ભારત અને પાકિસ્તાનના સંબંધો નહીં સુધરે.
कांग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की कुर्सी का आदर करती है। गलत शब्द प्रयोग कर कर कोई भी नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के बारे में नहीं बोलेंगे।
તમે મને કહો ભાઈ, આ પાકિસ્તાનમાં જઈને મોદીને રસ્તામાંથી હટાવો આ વાત કરનાર મણિશંકર અય્યર, ત્રણ વર્ષ જૂની વાત છે. આ કોંગ્રેસ પાર્ટી આખી વાતને દબાઈને બેસી કેમ ગઈ, મારે જરા એને પૂછવું છે. ભાઈઓ મને કહો, કોઈને રસ્તામાંથી હટાવવાનો મતલબ શું થાય? રસ્તામાંથી હટાવવાનો મતલબ શું થાય ભાઈ? અને આ કામ પાકિસ્તાનમાં જઈને તમે સોપારી આપવા ગયા હતા? ના ના, મોદીની સોપારી આપવા ગયા હતા?
राहुल जी के नेतृत्व में गुजरात में हम जीतने वाले हैं और यदि मेरे कुछ कहने से कांग्रेस को कुछ भी हानि पहुंची हो तो मुझको बहुत अफसोस है और मैं मेरा ऐसा कोई इरादा था नहीं।
ये कांग्रेस पार्टी की सोची समझी रणनीति है। विषय केवल अभद्र भाषा का नहीं है, लेकिन कांग्रेस पार्टी की सोच का है। और वो सोच ये है कि इस देश में केवल एक परिवार है जो राज कर सकता है और बाकी इस देश की जनता वो है जिस पे शासन होना चाहिए।
बौखलाई हुई और घबराई हुई भारतीय जनता पार्टी इस प्रकार के ओछे और सस्ते हथकंडे अपना रही है। हम उन्हें विनम्र अनुरोध करेंगे, साढ़े छह करोड़ गुजराती मुद्दों पर जवाब चाहते हैं, हथकंडों पर नहीं।
सौ गालियां देके एक मणिशंकर अय्यर पे कार्रवाई भी वो तब की जब मणिशंकर अय्यर माफ़ी मांगने में कतरा रहे थे, राहुल गांधी जी की बात को पूरी तरह से मान नहीं रहे थे। वो दिल से की गई, मन से की गई कार्रवाई नहीं है, वो गुजरात की जनता और देश की जनता के डर से की गई कार्रवाई है।
तो आप देख रहे हैं मन से की गई कार्रवाई नहीं है, बीजेपी ये कह रही है। हालांकि कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि भाई हमने तो कार्रवाई कर गई कर दी, अब बीजेपी ने अपने बदजुबान नेताओं पर कार्रवाई करके दिखाया। बहरहाल चर्चा की शुरुआत करेंगे। मेरे साथ कुछ खास मेहमान हैं। मेरे साथ आपको बता दें गौरव भाटिया बीजेपी से हैं, गौरव आपका स्वागत। मेरे साथ जयवीर शेरगिल कांग्रेस पार्टी से हैं। मेरे साथ केतन त्रिवेदी सीनियर जर्नलिस्ट अहमदाबाद से मेरे साथ जुड़ रहे हैं, क्योंकि गुजरात इस पूरी चर्चा के केंद्र में है। इसके अलावा मेरे साथ संघ विचारक अवनिजेश अवस्थी हैं और शक्ति यादव राष्ट्रीय जनता दल के नेता मेरे साथ जुड़ चुके हैं। सबसे पहले जयवीर, आप ही से मेरा सवाल है, सीधा सवाल और उसी का जवाब दीजिएगा आप। अगर चुनाव ना होते तो कार्रवाई होती? सिर्फ इस बात का जवाब दीजिएगा आप।
अमन जी, किसी ने खूब कहा है कि ये कलयुग है और भलाई का ज़माना नहीं है। श्री राहुल गांधी ने साहस और बड़प्पन दिखा के प्रधानमंत्री पद की लाज, मान, मर्यादा की इज्जत रखते हुए एक इतने पुराने कांग्रेस लीडर को बर्खास्त कर दिया है और आज उन पे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने उनकी प्रशंसा करने के बजाय उस पर राजनीतिकरण का आरोप लगा के ये साबित कर दिया है कि भाजपा के नेताओं की छप्पन इंच की छाती तो ज़रूर हो सकती है पर दिल बहुत छोटा है। जहां आज राजनीति में राजनीतिक स्तर इतना गिर गया है, वहां राहुल गांधी जी ने पहल करके ये कदम उठाया है और प्रधानमंत्री मोदी को भी चाहिए है, और जो मुझे मालूम है वो नहीं करेंगे, कि अपने पद का मान रखते हुए उसकी उसकी लक्ष्मण रेखा का ध्यान करते हुए जितने बड़भोले भाषण उन्होंने खुद दिए हैं, चाहे वो सोनिया गांधी जी को जर्सी काओ, राहुल गांधी जी को हाइब्रिड काफ, शशि थरूर जी को पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, अमित शाह का महात्मा गांधी को चतुर बनिया कहना, ये सारी बयानबाजी को देखते हुए उनको भी माफी और इस्तीफा देना चाहिए था। उसके बजाय आज इस पे भी राजनीतिकरण हो रहा है। मेरा प्रश्न है भारतीय जनता पार्टी और खास करके नरेंद्र मोदी जी से, क्या वो श्री राहुल गांधी जी की बराबरी करेंगे या ये संदेश दिया जा रहा है कि अगर भाजपा में किसी की उन्नति या प्रमोशन होनी है तो आप श्री राहुल गांधी जी पे ताने कसिए, अभद्दी और आपत्तिजनक भाषा का उपयोग कीजिए, आप ऊपर बढ़ते जाएंगे। जैसे कि आजकल इनके प्रवक्ता, गौरव जी की बात नहीं कर रहा, ये बहुत अच्छे और सुलझे हुए प्रवक्ता हैं, पर इनके कई प्रवक्ता, कोई खिलजी, कोई
ठीक है जयवीर जी, देखिए मैंने आपको इसलिए शुरुआत में कहा था कि जो मैं पूछूं उसका जवाब दीजिएगा कि चुनाव ना होते तो भी कार्रवाई होती। जो आपने पूरी रामगाथा मुझे सुनाई वो आपकी पॉलिटिक्स है, मैं उस पर नहीं जा रहा था क्योंकि चुनावों के मद्देनजर कार्रवाई की गई है। ये सवाल मैं आपसे लूंगा, लेकिन गौरव अब तो भाई माफी भी मांग ली, कार्रवाई भी हो गई, सस्पेंड भी कर दिया गया, कारण बताओ नोटिस भी हो गया। अब तो मणिशंकर अय्यर कह रहे हैं कि मैं जो है कोई भी सजा भुगतने के लिए तैयार हूं अगर कांग्रेस पार्टी को नुकसान होता है तो माफ कर दीजिए। आप क्यों इसमें पॉलिटिक्स ढूंढ रहे हैं आप?
नहीं अमन जी, देखिए, हमें समझना होगा कि आ, मुद्दा क्या है। ये वही मणिशंकर अय्यर है जिन्होंने दो हज़ार तेरह में नरेंद्र मोदी जी को सांप और बिच्छू का, दो हज़ार चौदह में चाय वाला कहा और कहा कि आप कभी चुनाव नहीं जीत सकते और स्टॉल लगाने के लिए हम आपको जगह देंगे। ये बात अलग है, भारत की जनता ने ऐसा करारा जवाब दिया कि आज वो खुद रेलेवेंट हो गए हैं, फ्रीलांस कांग्रेस वर्कर अपने आप को बुलाते हैं। अब दो हज़ार सत्रह में मणिशंकर अय्यर फिर किसके इशारे पे ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी नीच है? इसके पीछे कांग्रेस की मानसिकता झलकती है और मानसिकता ये है कि केवल गांधी परिवार को ये हक है कि वो देश के ऊपर शासन करेगा। जैसे कि अभी राहुल गांधी का राज्य अभिषेक हुआ, वो नहीं चाहते कि कोई भी व्यक्ति अपनी मेहनत से, अपनी ईमानदारी की वजह से ऊपर आए, जिसका प्रतीक श्री नरेंद्र मोदी जी है। और मेरे भाई जयवीर अभी कह रहे थे कि बीजेपी क्या करेगी, मैं उनसे कहता हूं आप सोनिया गांधी को बर्खास्त करिए कांग्रेस से। दो हज़ार सात में उन्होंने मोदी जी को मौत का सौदागर बुलाया, जहर की खेती करने वाला दो हज़ार चौदह में बुलाया। राहुल गांधी ने अभी दो हज़ार चौदह में कहा कि नरेंद्र मोदी जी खून की दलाली करते हैं और उनको आपने अपनी पार्टी का अध्यक्ष बना दिया है। और प्रियंका गांधी जी ने भी इसी शब्द का प्रयोग किया था, तो क्या प्रियंका गांधी के खिलाफ आप यही कार्रवाई करेंगे?
नहीं, लेकिन गौरव, आपने तमाम वो बातें गिनाई जो कांग्रेस पार्टी ने की थी।
ये दोहरे मापदंड क्यों है?
ये चतुर बनिया किसने कहा था, ये नमूना किसने कहा था, ये बाबर भक्त किसने कहा था, खिलजी का रिश्तेदार किसने कहा था? तो राजनीतिक नासमझी दोनों तरफ से है, इसलिए सिर्फ एक को दोषी नहीं ठहराया जा सकता। बहरहाल मेरे साथ अवनिजेश अवस्थी भी हैं, संघ विचारक। अवनिजेश जी, ये कांग्रेस पार्टी की क्या स्ट्रेटेजिक तरीका था जिस जिस बात का जिक्र अरुण जेटली कर रहे हैं कि ये सोची समझी रणनीति के तहत ये सब अपमान कराया गया, फिर माफी करवाई गई, फिर निकाला गया, ये स्ट्रेटेजी थी कांग्रेस की।
अमन जी, एक तो तरीका ये हो सकता है जो जयवीर शेरगिल ने अपनाया कि आप पूछें कुछ और और मैं बताऊं कुछ और। एक तो तरीका ये हो सकता है कि मैं अपनी बात बोलता रहूं, आपका सवाल दरकिनार कर दूं, जो आप पूछें उसका कोई जवाब ना दूं। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है, एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर इससे भी ज़्यादा खतरनाक, और मैं कह रहा हूं लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए, भारत में जिस लोकतंत्र के लिए हम गर्व करते हैं, उसके लिए बहुत खतरनाक था कि भारतवर्ष का एक पूर्व मंत्री विदेश में जाकर के और पाकिस्तान में जाकर के कहे कि ऐसे दहशतगर्द को भाई हम तो हटा नहीं सके, आप हमारी मदद करो इसको हटाने में। भारत के लोकतांत्रिक तरीके से चुने हुए प्रधानमंत्री के खिलाफ विरुद्ध ऐसे वक्तव्य पर कांग्रेस पार्टी ने कोई कार्रवाई नहीं की, आज तक कोई जवाब नहीं मिला उसका। और आज ऑन the election eve एक कोई कुछ कहता है, और वो भी इस मुद्दे पे कि मुझे अंग्रेजी नहीं आती। मुझे हैरत होती है वो पाकिस्तानियों से किस भाषा में बात कर रहे थे। और महत्वपूर्ण बात एक और मैं बता दूं कि जो कांग्रेस जिस मानसिकता की है ना, उसमें चाय वाला महत्वपूर्ण नहीं, उसमें कहा कि इसको अंग्रेजी बोलनी नहीं आती, ये तो हिंदी में बोलता है या गुजराती में बोलता है, ये कैसे बन सकता है, ये मीम को मेमे, मेमे को मीम को बोलता है।
ये जो एलिटिज्म है, ये जो भारत की जनता से डिस्कनेक्ट है कि सत्ता तो सिर्फ हमने भोगनी है, सत्ता भोगने के लिए तो सिर्फ हम एक परिवार के लोग हैं, ये आम आदमी कहां सत्ता भोगेगी। ये जो कांग्रेस की मानसिकता है, ये कांग्रेस की मानसिकता इस देश के लोकतंत्र के लिए अत्यधिक खतरनाक है। जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, वो आपको कल भी मालूम चल गया होगा कि पाकिस्तान से समर्थित पी एफ आई जैसे लोग वहां के उम्मीदवारों को बाकायदा चेक दे करके फंडिंग।
ठीक है, आपने मेरे ख्याल से ये जो आपने जिस बात का जिक्र किया अवनिजेश जी कि मुझे मैं हिंदी भाषी नहीं हूँ, वो किसी को हजम नहीं हुआ था क्योंकि उसमें तर्जुमा शब्द का भी इस्तेमाल किया गया था।
नहीं हजम, उनकी कोई भी बात आज तक हजम नहीं हुई है।
वो अच्छी उर्दू बोलते हैं, डिप्लोमेट रहे हैं, राजीव गांधी के करीबी रहे हैं, पेट्रोलियम मिनिस्टर रहे हैं। दो हज़ार चौदह में राहुल गांधी ने तारीफ की थी उनकी कि राजीव गांधी के करीबी थे, तो कद्दावर नेता हैं, बड़े नेता हैं, पढ़े लिखे हैं, उन्हें अच्छे से पता था। जब तर्जुमा शब्द जानते हैं उस ट्रांसलेशन, तो फिर वो ज़रूर जानते होंगे लो का मतलब क्या होता है और नीच शब्द का मतलब क्या होता है। बहरहाल मेरे साथ और भी मेहमान हैं, मेरे साथ केतन त्रिवेदी हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट मेरे साथ अहमदाबाद से हैं। केतन जी, ये देखिए, ये गुजरात में दो हज़ार सात में भी हुआ था, मौत का सौदागर कहा गया था और फिर उसकी कीमत चुकानी पड़ी थी कांग्रेस पार्टी को। दो हज़ार चौदह में चाय वाला कहा गया था, कीमत चुकानी पड़ी थी, और अब नीच कहा गया है। क्या कीमत चुकाएगी कांग्रेस?
जी बिल्कुल, कांग्रेस को इस बात की पूरी भनक कल जब नरेंद्र भाई ने आ, सूरत की रैली में ये बात की तब से आ चुकी थी। तो वही रीज़न है कि कांग्रेस ने तुरंत राहुल गांधी ने ट्वीट किया, अशोक गहलोत ने ट्वीट किया, फिर भरत सोलंकी ने ट्वीट किया और तीनों ने ट्वीट करके ये बताया कि ये बयान गलत है और मणिशंकर अय्यर को माफ़ी मांगनी चाहिए। निश्चित रूप से ये मुद्दा है। आप नरेंद्र मोदी का मुख्यमंत्री का कार्यकाल देखें तो उसने अपने गुजरात के दो हज़ार एक से दो हज़ार चौदह तक के कार्यकाल में अपने आप को गुजरात प्राइड, गुजराती अस्मिता के साथ जोड़ा था और आज भी उनकी व्यक्तिगत लोकप्रियता बरकरार है गुजरात में। तब जाके चुनाव के एंड मौके पर, जबकि पहला चरण का चुनाव होने को है, चौबीस घंटा भी नहीं रहा है और आप ऐसे बयान करेंगे तो निश्चित रूप से कांग्रेस को उसकी राजनीतिक कीमत चुकानी पड़ सकती है। और इसी वजह है कि कांग्रेस के शीर्ष नेतागिरी ने मणिशंकर अय्यर को सिर्फ ना माफ़ी मांगने पर मजबूर किया बल्कि सस्पेंड कर दिया।
सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन शक्ति यादव जी आर जे डी के नेता हैं, लालू प्रसाद यादव शायद ये कह रहे हैं कि मणिशंकर अय्यर बीजेपी से मिल गए हैं और बीजेपी ने बुलवाया मणिशंकर अय्यर से, ऐसा?
आ, मैं एक बात कह दूं कि राहुल गांधी जी ने पदभार ग्रहण करने के पहले एक राजनीतिक सूचता का परिचय दिया है। प्रधानमंत्री पद पर जो टिप्पणियां हुई हैं उसके बाबत उन्होंने एक कार्रवाई की है, इसे चुनाव से जोड़कर नहीं देखना चाहिए। रही बात भाषाई मर्यादा का गिरने का, तो जब से आदरणीय देश के प्रधानमंत्री जी पदसीन पदा पद पर आसीन हुए हैं तब से लगातार भाषा की मर्यादा गिरती गई है। मैं कोई एलिगेशन नहीं, चाहे बिहार में आकर के डी एन ए की गलती की गाली देने का सवाल हो, भुजंग प्रसाद कहने का सवाल हो, चंदन कुमार कहने का सवाल हो, या राहुल गांधी जी के बारे में पप्पू कहने का सवाल हो, या कई तरह का रूप सोनिया गांधी जी के, राहुल वाड्रा जी के, ये सारे सवाल एक प्रधानमंत्री के पद पर बैठे व्यक्ति को भाषाई मर्यादा, ताकि अनुकरण देश करता है देश के उच्च पद पर बैठे वाले लोगों का, तो इन चीज़ों का होना चाहिए। तो आदरणीय राहुल गांधी जी ने एक शुचिता का परिचय दिया है और जो मोदी जी का नाम नहीं लेगा इस देश के अंदर वो पाकिस्तान परस्त है। रामजादे हरमजादे सभी भाषा मर्यादा की मर्यादा तार तार हुई है। तो एक तरफी बात नहीं, मैं कहता हूं कि जो जिन पॉलिटिकल पार्टी के लीडरों लीडरान इस तरह के बयान देते हैं, निश्चित तौर पर ये भाषाई मर्यादा के खिलाफ है, ये डेमोक्रेसी के लिए कहीं से उचित नहीं है और मैं इसको किसी भी कीमत पर हम अप्रूव भी नहीं करते हैं। तो राहुल गांधी जी एक पद पे आसीन होने जा रहे हैं, उन्होंने एक सूचता का परिचय दिया है, इसलिए राजनीति।
मतलब ये सारे जो आपने बातें गिनाई है ना मेरे को केतन जी, राजनीतिक रूप से जो सूट करता है सिर्फ वही वही याद कर रखे हैं आपने सारे बयान, और वो आपने मुझे बता दिए। बहरहाल जयवीर जी, ये आरोप है कि ये राहुल गांधी के इशारे पर हुआ था और ये स्ट्रेटेजिक सस्पेंशन है जो अरुण जेटली कह रहे हैं। ये आप लोग दिखाने की कोशिश कर रहे थे, ये मानसिकता है, मेंटेलिटी है कि गांधी परिवार ही देश पर राज करेगा और कोई, आपके शब्दों में, अगर कांग्रेस पार्टी के शब्दों में कहूं, कोई नीच आदमी है तो वो सत्ता पर नहीं पहुंच सकता है।
अमन जी, एक हिंदी की अच्छी कहावत है कि हम आह भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती। चाहे अरुण जेटली जी की बात मान लीजिए, दिखावा किया, चलिए एक क्षण के लिए, प्रधानमंत्री इस देश के, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, दिखावे के लिए ही अपने नेताओं को बाहर निकाल दें।
सर जयवीर जी, नीच कहना आह भरना है, नीच कहना आह भरना है, तू चाय बेच कहना आह भरना है।
उनकी दिक्कत यह है कि अगर वो नेताओं के खिलाफ कदम उठाएंगे तो नहीं नहीं सुनिए मेरी बात, सुनिए मेरी बात, सुनिए मेरी बात, मैं पूरी रख लूं।
ये आप जो कहावत बता रहे हो उसी का जवाब दे रहा हूं मैं।
आज अगर प्रधानमंत्री,
पाकिस्तान जाकर के जो बयान दिया था वो आ भरना है।
इतना लाइट नहीं है ये जो आप कह रहे हैं कि हम आह भी भरे तो
सुनिए मेरी बात, अगर प्रधानमंत्री,
पाकिस्तान जाकर के आप उनसे मदद मांगे एक विदेश,
मौत का सौदागर
अगर आप मेरी कहावत
पाकिस्तान जाकर
खून की दलाली,
को,
प्रधानमंत्री की जो सुपारी दे रहे हैं वो आह भरना है।
उस ये केवल आ है इनकी, अभी कत्ल करना इनका बाकी है।
अगर आज चुनाव नहीं होते तो इनके खिलाफ कार्रवाई
मैंने
जब
होती, इस, इस सवाल
प्रधानमंत्री की
हाफिज सैयद
का जवाब नहीं मिला आज तक।
सुपारी की नहीं बात की दो हज़ार चौदह में, पंद्रह में भी।
को हाफिज साहब बुलाते हैं, यही मणिशंकर
कांग्रेस पार्टी
नहीं आ,
तो भी ये केवल आहा करते हैं।
ने इसकी निंदा की थी। और प्रधानमंत्री ने देश के बाहर जाके क्या कहा था कि हिंदुस्तान इससे पहले
मणिशंकर अय्यर हाफिज
अरे हटाने के लिए नहीं कहा
भिखारियों का
सैयद को
था,
देश था,
हाफिज साहब
लोकतांत्रिक तरीके से चुने हुए थे वो।
हिंदुस्तानी कटोरा लेके खड़े
बुलाते हैं
सर वो
होते थे,
और उनको राज्यसभा भेज
प्रधानमंत्री ने जो कहा उसका मैं
हिंदुस्तान मेरे जन्म
दिया जाता है।
जवाब लूंगा। मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप एक कहावत
आने से पहले कुछ भी नहीं था अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे,
भूल गए।
बता रहे हैं, प्रधानमंत्री की सुपारी
ये बयान है।
अमन, मेरी
दूसरा, मैं
देकर आना आप भरना है
आपत्ति इस बात पे है
पूछना चाहता हूं गौरव भाटिया
क्या जयवीर जी?
कि देश के
से कि ये सहमत
तू चाय बेच
प्रधानमंत्री को तो ये
हैं
कहना आप भरना है, नीच
लोग नीच
मोदी के
कहना आप
बुलाते हैं,
बयान से कि
भरना है।
लेकिन हाफिज सैयद को ये लोग हाफिज साहब बुलाते हैं।
श्रीमती सोनिया गांधी एक जर्सी काऊ हैं? क्या ये सहमत है इस बयान से कि राहुल
सर एक एक
मणिशंकर अय्यर के
गांधी को पप्पू कहा
करके,
खिलाफ क्या कार्रवाई करी थी कांग्रेस ने जब हाफिज सैयद को मणिशंकर अय्यर ने हाफिज साहब बुलाया था?
जाए, महात्मा गांधी को चतुर्बनिया कहा जाए?
आप बताइए।
सर एक एक करके, एक मिनट जय जयवीर, एक मिनट जय जयवीर,
अभी राहुल गांधी जी ने ट्वीट किया, विकास की बात करते हैं, राहुल गांधी जी ने ट्वीट किया जिस दिन हाफिज सैयद छूटा पूरा देश चिंतित था, लेकिन राहुल गांधी उस
एक मिनट गौरव भाटिया, एक मिनट जयवीर।
आपने क्या कार्रवाई की जब पाकिस्तान को हिंदुस्तान की सरजमीन पे बुला लिया, काल लाल कालीन बुला के?
पर मजे ले रहे थे। क्या वो पाकिस्तान का जो भाव है?
आपने क्या कर दिया जब डॉक्टर वेद आपके भाजपा के समर्थक हफीज सैयद
अरे आप अपनी आहा की बात कर रहे थे तो भी मैं पूछ रहा हूं,
सर आपने तो कार्रवाई
का इंटरव्यू ले रहे थे,
अभी आप
चुनाव की वजह से की है,
आपके
आहा की बात
वोट
भाजपा के
करते,
खिसकता
सदस्य मध्य
हाफिज
देखा तो
प्रदेश में I S I के लिए
हाफिज सैयद
कार्रवाई कर दी। जयवीर जी
जासूसी करते पकड़े गए,
आतंकवादी है ये हमारी
आप लोग आपस में मत लड़े सर, मैं
प्रधानमंत्री मंच से खड़े होकर
सरकार कहती है, भाजपा
सवाल पूछ रहा हूं।
पाकिस्तान को
जयवीर
कहती है, और
जम्मू कश्मीर के चुनाव के लिए
जी एक मिनट,
मणिशंकर अय्यर कहते हैं कि वो हाफिज साहब है।
शुक्रिया अदा करते हैं, तब पाकिस्तान का ख्याल नहीं आ रहा था।
आप तय कर लीजिए।
तब पठानकोट मामले में जो हमला हुआ, I S I
पाकिस्तान, आप नहीं रुकिए, आप देश के
Jaiveer
Hindustan की
प्रधानमंत्री के लिए
जी ये तो
सबसे बड़ी
मणिशंकर
वोट वोट
दुश्मन, उनका
अय्यर ने क्या राहुल
खिसकने का डर था ना आप
साथ देते हैं,
गांधी
लोगों का,
तब पाकिस्तान का
के इशारे पे ये कहा
आप लोगों को डर लग रहा
ख्याल नहीं आ रहा था
कि आप
था वोट खिसकने का।
गौरव भाटिया।
राहुल गांधी ने
वो फौजी
नरेंद्र मोदी जी को रास्ते
इतनी त्वरित कार्रवाई
जो इस देश के
से
इससे
लिए अपनी जान
हटाइए तब हम
पहले कभी नहीं की है।
दे देता है, उनके बच्चों की शिक्षा का एक्सपेंस आप काट देते हैं, तब ख्याल नहीं आ रहा था।
बातचीत करेंगे? आप बताइए, आप एक बयान बताइए भारतीय जनता पार्टी के लीडर का जिन्होंने
वी के सिंह, लेफ्टिनेंट जनरल दलबीर सिंह को एक डाकू बुलाते हैं फौजी
एक मिनट
पाकिस्तान से कुछ अटपटी बात कही हो
को, तब ख्याल नहीं आ रहा था।
सर, कुछ समझ नहीं आएगा ऐसे सर, एक एक करके बोलिए सर,
कांग्रेस के लीडर के बारे में, बताइए। जहां राष्ट्र की बात आती है भारतीय जनता पार्टी
पाकिस्तान समर्थक सरकार है आपकी
अमन अमन एक
हमेशा
जो उनको लाल
सेकेंड,
खड़ी
एक मिनट
कालीन
रहती है
अमन
बुला के
राष्ट्र के लिए, एकता
जयवीर,
पठानकोट पंजाब की
दिखाती है,
अमन
एक मिनट
उस धरती पे जहां
आपकी
गौरव, गौरव एक मिनट,
रोज हमारे सैनिक शहीद
तरह नहीं है।
अमन अमन,
होते हैं उनको स्वागत करते हैं। कर्नल महादित की चिता जल रही थी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवाज शरीफ की शादी में शरीक होकर
नहीं, इस इस बात को आप उचित समझते
कांग्रेस का
जफियां डाल रहे
हैं?
नेता
थे। क्या भूल गए गौरव
मणिशंकर अय्यर की
सेना अध्यक्ष को
भाटिया?
हिम्मत
सड़क छाप गुंडा
वो
कैसे हुई
कहता है, उसके खिलाफ कोई
शादी भूल गए?
पाकिस्तान की धरती पे ये उन्होंने कहा कि
कार्रवाई नहीं होती। जयवीर,
ओ आर ओ पी सैनिक जो अपना हक मांग रहे थे,
नरेंद्र मोदी जी को हटाइए, अब
हमारे सेना अध्यक्ष, सर्विंग
दिल्ली पुलिस से लाठियां मरवा के
पाकिस्तान मदद करेगा
सेना अध्यक्ष को सड़क छाप गुंडा
जंतर मंतर से बाहर
कि भारत कैसे
कहता है
निकलवाया और उनको
चलेगा?
और कोई कार्रवाई नहीं होती।
डाकू कहा, वो भूल गए?
और आपको शर्म नहीं आ रही है, उनको
और आप कह रहे कार्रवाई करते हैं, अगर आज चुनाव ना
क्या कर रहे हैं सर आप?
आपने राज्यसभा में नॉमिनेट करवाया।
होते तो आप पीठ थपथपा रहे होते।
कार्रवाई की बात करते हो, वो पठानकोट हमला आपके सदस्य I S I के लिए जासूसी करते पकड़े गए, तब भूल गए?
अगर आज गुजरात के चुनाव नहीं होते तो आप पीठ थपथपा रहे होते, मणिशंकर अय्यर का प्रमोशन हो जाता।
तब भूल गए? अरे आर एस एस के क्या लोग बोल रहे
सड़क छाप गुंडा कहा था,
चलिए हो
हैं जो
सड़क छाप
गया, पूछूं मैं?
महिलाओं का
अमन
एक
सम्मान
गुंडा कहा था,
मिनट,
नहीं करते,
अमन
सड़क
एक मिनट
आए दिन आर एस एस के नेता
छाप गुंडा कहा था, उसके खिलाफ क्या
जयवीर, जयवीर
ये
कार्रवाई
एक
महिलाओं के खिलाफ
हुई?
बात बताइए,
ये
आपत्तिजनक,
आप एक सवाल का
जयवीर
अगर
जवाब
विरोधाभास देखिए आप
कहते हैं
दे दीजिए,
किस
महिलाएं दिल में
कांग्रेस का।
किस पर कार्रवाई
सेना अध्यक्ष को,
घूमेंगी तो उनका
करेंगे सर?
सेना
बलात्कार होगा।
किस किस पर?
अध्यक्ष को सड़क
योगी आदित्यनाथ
राहुल गांधी पर
छाप गुंडा कहा
कहते हैं
करेंगे क्या,
कांग्रेस के एक नेता ने,
महिलाएं खुली
जिन्होंने
आपने
छोड़ने की लायक नहीं है
धर्म की
क्या कार्रवाई की?
और आर एस एस उनको
दलाली शब्द का इस्तेमाल किया था,
आप जयवीर एक बात बता दीजिए,
मुख्यमंत्री बना देती है।
खून की दलाली शब्द का
नहीं,
जो
सेना
इस्तेमाल किया था,
प्रियंका गांधी पे कार्रवाई
अध्यक्ष को
हिंदू
करेंगे,
सोनिया गांधी
सड़क छाप
महिलाओं का
पर
गुंडा कहा,
विरोध
प्रियंका
क्या कार्रवाई
करेंगे जिन्होंने मौत का
करते रहे, उनके
हुई?
गांधी ने अमेठी
बराबर का
सौदागर कहा था?
में
हक का विरोध करते रहे, वो
सेना
प्रधानमंत्री के लिए यही
है आर एस एस।
अध्यक्ष को, सर्विंग सेना अध्यक्ष को
शब्द कहा इस्तेमाल किया था नीच,
उन्नीस सौ पचास
सड़क छाप गुंडा
क्या आप
से लेकर दो हज़ार पाँच
कहा, क्या
कार्रवाई करेंगे
तक हिंदू
कार्रवाई की?
प्रियंका गांधी के
कोई बिल को
आपके महामहिम
खिलाफ?
विरोध करते रहे।
राहुल गांधी
इतनी हिम्मत और
दो
ने क्या कार्रवाई
दमखम भी है
हज़ार छह में कांग्रेस
की उसके खिलाफ?
आप में?
पार्टी ने महिलाओं को हक दिलाए।
चुनाव हार जाएंगे गुजरात
आर एस एस प्रवचन
अरे जयवीर, एक
में आप,
करेगी
ही एक ही सवाल का
इसलिए आपको
बयानबाजी पे,
जवाब दे दो।
मजबूरन ये कार्रवाई करनी पड़ी जो केवल एक दिखावा है और कुछ नहीं है।
सेना अध्यक्ष को सड़क छाप गुंडा कहा आपने, अपने सेना अध्यक्ष को
आर एस एस बयान
अरे
सड़क छाप गुंडा
करेगी?
जयवीर जी एक
कहा आपने, और
जो देश के
एक मिनट, गौरव
कोई कार्रवाई नहीं की,
तिरंगे तक के खिलाफ थी पार्टी,
गौरव एक मिनट, अवनिजेश जी एक मिनट, एक
एक भी कार्रवाई नहीं की
वो बताएगी
मिनट सर, एक मिनट,
आपने।
राष्ट्रवाद पे।
चोपड़ा
एक मिनट,
देश के
ji,
ऐसे बहस नहीं हो पाएगी अब।
तिरंगे तक का विरोध किया आर एस एस पार्टी ने।
अरे सर एक मिनट, एक मिनट,
जो गॉडसे भक्त पार्टी है
अरे बता तो दो ना
एक मिनट,
वो कांग्रेस पार्टी को
सेना, अरे सड़क छाप
अवनिजेश जी एक मिनट, एक मिनट,
राष्ट्रवाद का भक्त बनाएगी।
गुंडा कहा था सेना अध्यक्ष
आज
जयवीर जी एक सवाल
को,
देश में बापू को चतुर बनिया
का जवाब दीजिए
नहीं,
सवाल का जवाब
आप।
कहा जा
आपकी
तो दो।
रहा है और
हाफिज सैयद,
एक मिनट सर,
अरे
गॉडसे के
मुझे पूछने
हाफिज
मंदिर
दीजिए, मैं
जयवीर जी सवाल का
सैयद को
बन गए हैं भाजपा
जवाब तो
कंडक्ट करा रहा हूं डिबेट
राज में।
दो, कार्रवाई
सर,
क्या
क्या हुई?
अपना गुरु
ये ये
आप लोग आपस में
मानते हैं, हाफिज सैयद
हिंदुस्तान का सही रूप है
कर लीजिए, मैं चला
गुरु है
राष्ट्रवाद
जाता हूं, आप एक मिनट मुझे पूछने दीजिए।
debate
जिस दिन वो छूटता है राहुल गांधी खुशियां मनाते हैं।
आजादी से पहले गोरों के चमचे थे, आजादी के बाद आर एस एस और भाजपा गॉडसे भक्त और चमचे बन गई है।
no no
अरे आपका सब बता दूं ना, अंग्रेज अंग्रेज चले गए, अंग्रेज छोड़ गए कि हम अंग्रेजी बोल सकते हैं इसलिए हम राज कर सकते हैं।
चलिए ठीक है, जयवीर जी एक सवाल का जवाब दीजिए,
मैं अमन,
क्यों
किस किस नेताओं पर आप
मैं
सावरकर को जो चिट्ठी लिखी
लोग कार्रवाई करेंगे?
एक्सीडेंटली हिंदू हूं, मैं
थी, लिख के
सोनिया
बाई बर्थ एक्सीडेंटली
क्वीन
गांधी ने मौत का
हिंदू हूं, ये
रानी मां
सौदागर कहा था, उन पर
जवाहरलाल
मुझे माफी दे
कार्रवाई करेंगे।
नेहरू कहते हैं।
दो, मैं जेल से निकल के आपकी सेवा
अरे
राहुल गांधी ने
करूंगा।
एक एक जवाब, एक
खून की दलाली
अंडमान जेल से भूल गए?
एक
कहा था, उन पर कार्रवाई
पढ़ूं
एक एक बयान का मतलब पूछेंगे तो आपको पसीने आ जाएंगे
करेंगे। किस किस पर कार्रवाई करेंगे सर?
पढ़ूं वो चिट्ठी?
सर्दी में। एक्सीडेंटली हिंदू थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, लिखते हैं अपने कि मैं बाई बर्थ एक्सीडेंटली हिंदू हूं, मैं पढ़ा लिखा अंग्रेज हूं मैं।
एक मिनट अमन सुनिए, अमन एक एक करके बोले तो बेहतर रहेगा। मैं जयवीर को याद दिलाना चाहता हूं, दो हज़ार सात के चुनाव थे,
मैं वही कह रहा हूं, आप एक एक करके
अलग
सोनिया गांधी जी
बोलें सर तो बेहतर
तरीकों से।
ने शुरुआत करी और नरेंद्र मोदी जी को मौत का सौदागर बुलाया।
होगा। एक मिनट गौरव भाटिया, एक मिनट अवनिजेश जी एक मिनट, गौरव जी एक मिनट। मेरा सवाल जयवीर से है सर, एक मिनट, आप
क्यों बुलाया?
मैंने अपनी बात पूरी नहीं रखी थी।
दोनों प्लीज चुप रहें, इस तरह से डिबेट नहीं हो पाएगी। एक मिनट सर जी, मैं एक सवाल पूछ रहा हूं आपसे जयवीर, किस किस पर कार्रवाई करेंगे आप? मौत का सौदागर सोनिया गांधी ने कहा था, उन पर कार्रवाई करेंगे। राहुल गांधी ने धर्म की दलाली, खून की दलाली कहा था, उन पर कार्रवाई करेंगे। उन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी क्योंकि चुनाव नहीं थे।
अमन जी, अमन जी, बड़ी विनम्रता से और हाथ जोड़ से आपके कहता हूं, कांग्रेस ने आज पहल की। श्री राहुल गांधी ने आज भी मंच पे खड़े होकर बोला कोई प्रधानमंत्री के खिलाफ नहीं बोलेगा। और दूसरी तरफ तीस रैलियां, अपनी रिसर्च टीम से बुला लीजिए, तीस रैलियों में छह सौ इक्कीस बार राहुल गांधी जी पे ताने कसे हैं, ड्रामेबाजी की है, उनको क्या क्या नाम बुलाए। अपने इश्तिहार में, चुनावी इश्तिहार में उनको पप्पू कहा, इलेक्शन कमीशन को बीच में आना पड़ा।
हम्म
और प्रधानमंत्री ऐसे ट्रोल्स को फॉलो करते हैं जो एक पत्रकार की मृत्यु का जश्न मनाते हैं, गौरी लंकेश को।
हम्म
मैं कह रहा हूं, क्या प्रधानमंत्री अपने एक भी प्रवक्ता को निकाल सकते हैं? हमने शुरुआत की। दूसरा, मेरी बात बीच में रह गई, आज विपक्ष के ताने कसने में आप इतने मसरूफ हो गए कि आज अपना घोषणा पत्र भी देना भूल गए।
सर मैं उनसे सवाल पूछूंगा, मेरा सवाल आपसे है ना, मैं मैं ये सवाल पूछूंगा गौरव भाटिया से, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मौत का सौदागर सोनिया गांधी ने कहा था, धर्म की दलाली, खून की दलाली राहुल गांधी ने कहा था, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
नहीं नहीं नहीं, गुजरात की जनता का मसला नहीं है ये चुनाव।
सर आपको पता है चुनाव में डर है, वोट खिसकने का डर है, इस वजह से कार्रवाई हुई है।
खून
मान लीजिए इसमें कोई बुराई नहीं है, होता है ये politics है, आप लोग करते हैं ऐसा।
जहां जहां तक खून की जहां तक खून कोई पॉलिटिक्स नहीं है। जहां तक चुनाव की बात कर रहे हैं, आप मुझसे ज्यादा आपका तजुर्बा है इस चुनाव में। मोदी जी हफीज सैयद, पाकिस्तान, चाइना, ढोकलाम सब के बारे जिक्र कर चुके हैं। साढ़े छह करोड़ गुजरातियों का नंबर मोदी जी के भाषणों में कब आएगा?
अरे सर, मैं उनका जवाब उनसे लूंगा। मैं आप उन्होंने किया इसलिए आप मत करिए ना सर, मैं उनका जवाब उससे लूंगा।
वो दस हजार किसान जो आत्महत्या कर रहे हैं उनका नंबर क्या वो है? क्या ये पूरा चुनाव मणिशंकर अय्यर जी के नाम पे लड़ा जाएगा कि साढ़े छह करोड़ गुजरातियों के लिए भी लड़ा जाएगा?
जयवीर जी आप जवाब नहीं दे रहे हैं, आप घुमाए जा रहे हैं, जलेबी बना रहे हैं आप।
आप ये कीजिए, चलिए हमने एक फैसला तो लिया है, भाजपा एक भी सदस्य को निकालेगी।
नहीं सर, मैं वो जवाब उनसे लूंगा, मेरा सवाल इसीलिए बार बार आपसे था
मणिशंकर अय्यर एक बहुत बड़े लीडर थे, अपने छोटे से छोटे प्रवक्ता को भी निकालेगी जो राहुल गांधी जी को खिलजी कहते हैं।
सर। अपनी सुविधा अनुसार लिया ना, चुनाव सर पर है, वोट खिसकने का डर है इसलिए फैसला ले लिया।
चलिए दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ये चुनावी फैसला नहीं है। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा प्रधानमंत्री पद की इज्जत की है और करती रहेगी। ये हमारी और भाजपा की विचारधारा में अंतर है।
हम्म वो तब कहां गई थी इज्जत? एक मिनट जयवीर जी, तब कहां गई थी इज्जत जब मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान में जाकर प्रधानमंत्री की सुपारी देकर आए थे? तब इज्जत ध्यान नहीं आई थी आप लोगों को? तब बड़ा दिल कहां गया था? तब क्यों नहीं कार्रवाई हुई थी? जब लहू पुरुष कहा था तब नहीं हुई थी कार्रवाई, जब चाय वाला कहा था तब नहीं हुई थी कार्रवाई,
बिल्कुल ध्यान आई थी और इसकी निंदा की थी। तब भी पूछा था मणिशंकर अय्यर जी को, खुलेआम कांग्रेस पार्टी ने कहा था यह बयान गलत है, और तब भी
<laughs>
तब चुनाव नहीं थे इसलिए कार्रवाई नहीं हुई थी।
बोला था जब प्रधानमंत्री विदेश आके कहते हिंदुस्तानी भीख का कटोरा लेके खड़े होते थे जब से पहले भाजपा आई, तब भी पूछा था।
तो आप आप जयवीर, तुम क्या कहना चाहते हो कि कांग्रेस ये कहती है कि बयान ठीक है? अरे कार्रवाई क्या की थी ये बताओ ना
मैं अमन जवाब दे दूं जयवीर का, सुनिए, मैं मैं जवाब दे रहा हूं अमन,
अरे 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 आर एस एस वालों, बेशक कांग्रेस पे
गौरव भाटिया
सारी तथ्य गलत है जयवीर के।
उंगली उठाने से पहले जो जो दो दो मुख्यमंत्री बनाए बैठे हैं, जो आए दिन हिंदुस्तान की महिलाओं को गाली निकालते हैं, उनके खिलाफ प्रश्न लो।
आप चुप करा दीजिए जयवीर को, तब मैं जवाब दे देता हूं। देखिए
आज
आप किसकी। अरे
अमन, अब
उल्टा चोर कोतवाल
भैया श्री प्रकाश
आप, मैं
को डांटे।
जायसवाल हमारे
समझता हूं
वाह,
मुख्यमंत्री नहीं थे,
सेम रूल जयवीर पे भी
के
दिग्विजय सिंह
लगाएंगे।
अरे वाह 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 वाह।
हमारे मंत्री नहीं थे जो टंच माल कहते थे महिलाओं को।
भाजपा और आर एस एस, अमन जी आप प्रश्न पूछ सकते हैं।
अरे भैया हमारे नहीं थे। जयवीर क्या बात है, तुम होमवर्क ने करके नहीं आए हो क्या?
ये दोनों वो पार्टियां जिनकी पूरी राजनीति
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया एक मिनट,
तुम क्या श्री प्रकाश जायसवाल के बारे में
चांदेबाजी,
आप
कर रहे हो या दिग्विजय सिंह के बारे में कह रहे हो?
अश्लील शब्द, आपत्तिजनक भाषणों पे आधारित है।
हमारे हमारे मंत्री नहीं थे भैया, हमारे नेता नहीं है।
जो रामजादे हरामजादे
फिर आप लोग आपस में
अरे भैया होमवर्क
कहते हैं
लड़ रहे हैं सर,
करो यार, रिसर्च करो, सही रिसर्च
संसद में खड़ा होके, वो कांग्रेस पे उंगली नहीं
फिर आप लोग आपस में लड़ रहे
करो।
उठा सकती।
हैं कि
हाँ, रिसर्च मेरी ठीक है, मैं आप जैसा प्रोफेसर नहीं हूं, रिसर्च मेरी पूरी
श्री प्रकाश जायसवाल ने कहा था कि जब पत्नी पुरानी हो जाती है तो उससे
गौरव
है।
मन हट जाता
भाटिया
मैं एक कान
है।
उन्होंने तो कार्रवाई
कांग्रेस के
ये हमारे नहीं है भैया,
की,
लिए खुला और भाजपा
श्री प्रकाश
नमूना भी तो कहा गया
के लिए बंद नहीं रखता।
जायसवाल कानपुर से आपके उम्मीदवार थे।
था ना राहुल गांधी को,
अरे भैया यार तुमने जयवीर तुमने रिसर्च भी ठीक नहीं की,
मुझे वो भी याद है जब आर एस एस योगी कहते हैं
उस पर कार्रवाई आप लोग करेंगे क्या?
तुमने रिसर्च भी ठीक नहीं की तुमने तो।
महिलाओं को खुला मत छोड़ो।
वो कह रहे हैं कि हमने तो किया, आप अपने बदजुबान नेताओं पर कार्रवाई करें।
मुझे ये भी कहते हैं जब मोहन भागवत कहते हैं देश में आरक्षण नहीं होना चाहिए। मुझे वो भी याद है जब आर एस एस तिरंगे का विरोध कर रही थी।
अब सुनिए अमन,
आर एस एस ने तिरंगे का विरोध नहीं
मुझे वो भी याद है
मैं आपकी बात का
किया।
जब गोरों के सामने तलवे
हाँ
जवाब देता हूं, सुनिए।
चाटती थी आर एस एस।
जयवीर हिस्ट्री पढ़ के आओ,
दो तीन दो तीन बहुत अहम
रिसर्च मेरी पक्की
कितनी मीटिंगों के
बात है।
है,
अगर जयवीर मेरे
बाद तिरंगा तय हुआ था यह भी
पर मेरा
भाई मेरे को सुने,
पढ़ के आओ।
मेरा साहस
सुनिए
तिरंगे
रंग नहीं
एक मिनट
के लिए कांग्रेस की एक कमेटी बनी थी।
बदलता राजनीतिक मौसम देख के।
बस जयवीर, आपने आपको
करोगे बहस
दिखाओ अपना हाथ और
पूरा समय दिया गया
मुझसे?
बर्दाश्त करो खट्टर, योगी
सर, अब एक मिनट आप चुप हो जाए सर।
करोगे बहस मुझसे?
आदित्यनाथ, साक्षी
अमन, आपको मॉडरेटर का काम
जयवीर बस बहुत समय दिया गया आपको,
महाराज, सुनील सोम।
करना है।
बहस करोगे उठ के भाग जाओगे।
जयवीर बस एक मिनट सर, जयवीर जी एक मिनट।
जयवीर जी एक मिनट। गौरव भाटिया वो कह रहे हैं कि हमने तो कार्रवाई की, अब अपने बदजुबान ने, जो बदजुबान नेता है उन पर कार्रवाई करें।
मैं अब अमन, अब मैं अमन अपनी बात कहना चाहता हूं।
बाबर भक्त आप ही लोगों ने कहा, खिलजी का रिश्तेदार का, नमूना का, ये सारी मर्यादा तो आप लोगों ने भी नहीं रखी ना इन
मैं
अरे कपिल सिब्बल कपिल सिब्बल वहां पर राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं, उनको क्या कहें?
चुनावों में। आप लोग चाहते थे नैरेटिव बदले चुनावों का।
वो राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं, वो ट्रिपल तलाक पर का विरोध कर
अरे आप देखिए, अब सुन तो ले अमन, अगर आप
अरे सर एक
रहे हैं,
चाहते हैं मैं आपके प्रश्न का
मिनट ना, मैं उन पर राम
वो रोहिंग्या
उत्तर दूं तो आपको बाकियों को
मंदिर पर डिबेट नहीं कर रहा हूं, एक मिनट
मुसलमान पर हैं, वो हादिया
कहना पड़ेगा चुप हो जाए। मैं
जी।
के साथ हैं।
गौरव
अपने, हाँ
ये बताए ना कांग्रेस,
अमन चोपड़ा जी,
जी, गौरव गौरव एक मिनट,
सुनिए, हाँ
it's not a coincidence.
अवनी
गडकरी साहब ने बिहारियों को
हाँ
अवनीजेश जी एक मिनट सर, एक मिनट,
कुत्ता कहा था, कौन सी
हाँ
अवनीजेश जी एक मिनट।
कार्रवाई हो तो देश के प्रधानमंत्री, देश के मंत्री बने हैं।
गौरव गौरव
अमन, ऐसे कैसे चर्चा होगी आप बताइए, आप कंट्रोल ही नहीं करेंगे। प्रश्न मुझसे, उत्तर जो है शक्ति यादव देना चाहते हैं। सुनिए, देखिए सबसे अहम बात यह है, दो हज़ार सात में शुरुआत किसने करी?
चलिए गौरव गौरव बताएं।
सोनिया गांधी जी जब अध्यक्षा थी, उन्होंने कहा मौत का सौदागर, और उसके बाद आज मणिशंकर अय्यर जो है खुद को फ्रीलांस कांग्रेस वाले कहते हैं, चुनाव की मजबूरी में कार्रवाई होती है।
हम्म
हमारा तो ये सवाल है, जो प्रियंका गांधी जी है जिन्होंने नीच शब्द का इस्तेमाल किया अमेठी में, उनको हटाइए पार्टी से, राहुल गांधी को हटाइए पार्टी से, अध्यक्ष क्यों बनाया जब उन्होंने अपशब्द कहे?
हम्म
और मौत का सौदागर कहने के लिए सोनिया गांधी को हटाइए, तब चर्चा होगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा। और दूसरी चिंता की बात यह है, हमारे अपने मतभेद हो सकते हैं, हमारी विचारधारा अलग हो सकती है, भारतीय जनता पार्टी का कोई वरिष्ठ नेता कभी पाकिस्तान के हक में बात करके भारत के नेता के बारे में अपशब्द नहीं कहता है। मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान की धरती में वहां के लोगों से बातचीत करके इशारा करते हैं कि नरेंद्र मोदी जी को रास्ते से हटा दो, हमारी बातचीत हो जाएगी।
जी, ये तो हद है ना जयवीर जी, ये तो हद है ना। पाकिस्तान में जाकर अपने प्रधानमंत्री की सुपारी देना, इनको रास्ते से हटा दो, इसको तो किसी भी हालत में जस्टिफाई नहीं ठहराया जा सकता।
तो यही मतलब आप एक दुश्मन जिससे हमारे चार युद्ध हुए हैं उसकी ताकत का इस्तेमाल करना चाहते हैं यहां अपने प्रधानमंत्री को हटाने के लिए, इससे ज्यादा शर्मसार बात क्या हो सकती है? आज आज पाकिस्तान कांग्रेस का दोस्त हो गया और भारतीय जनता पार्टी क्योंकि सत्ता में है इसलिए कांग्रेस की दुश्मन है। देश का हित इनको नहीं दिखाई देता है। ये लोग हाफिज सैयद में अपनी ताकत ढूंढते हैं, इस बात पे हम लोग आपत्ति करते हैं। वंशवाद से देश नहीं चलता है। मेहनत, ईमानदारी और निष्ठा जो नरेंद्र मोदी जी ने दिखाई, नीचे से ऊपर उठ के देश के सबसे बड़ी कुर्सी पे बैठे।
ये केतन के, केतन त्रिवेदी, केतन, क्या क्या ये दोनों पार्टियां चाहती हैं कि नैरेटिव बदले? मैं देख रहा हूं, मैं कांग्रेस से पूछता हूं तो बीजेपी के बयान गिनाए जाते हैं, बीजेपी से पूछता हूं तो कांग्रेस के बयान गिनाए जाते हैं। ये दोनों पार्टियां नैरेटिव बदलना चाहती है गुजरात चुनावों में। आप अहमदाबाद में आप बेहतर बता सकते हैं कि दोनों पार्टियां नहीं चाहती विकास पर चुनाव हो, दोनों पार्टियां बदजुबानी कर रही हैं ताकि इसी के आसपास लोग घूमते रहें।
जी जी बिल्कुल जी बिल्कुल, कल से जब से बात आई है तो नेचुरली कांग्रेस ने बीजेपी के नेताओं के बयान बताने शुरू कर दे, भाजपा ने कांग्रेस के नेताओं के बयान शुरू कर दे। मुद्दा ये है कि ऐसी सब चीज़ें इलेक्शन समय पे क्यों आती है? क्यों इलेक्शन समय पे कोई नेता बयानबाजी करता है तो आमने सामने हो जाता है, इलेक्शन नहीं होता है तब ऐसे कोई बयान आते हैं तो सब लोग थोड़ी देर चर्चा करके उसको भूल जाते हैं। लेकिन आज इलेक्शन सर पे है, कल चुनाव, पहले चरण का चुनाव का मतदान होने जा रहा है, तब जाके दोनों पार्टियां क्यों इस बयानबाजी पे लगे हुई है कि आपने ये कहा, हमने ये कहा, आप अपने नेताओं से माफ़ी मंगवाओ, आप अपने नेताओं से माफ़ी मंगवाओ। जो बेसिक बात थी चुनाव की, चुनाव के मुद्दों की, वो तो कल से कहीं दिखाई नहीं दे रही है। तो निश्चित रूप से आपने सही कहा है कि दोनों पार्टी,
और लेक्चर भी वो लोग दे रहे हैं जो खुद बदजबानी में पी एच डी कर चुके हैं, जहां लेक्चर वो लोग दे रहे हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
शक्ति यादव जी, आपकी पार्टी इस पर ज्ञान दे रही है, आपकी पार्टी के नेताओं के बयान गिनाऊं मैं? लालू प्रसाद यादव क्या क्या बोल चुके हैं, कहां कहां बोल चुके हैं, आप मेरे से बेहतर जानते होंगे। तो लेक्चर ना
और मैं
अरे
दें, वो वो दे
मैं मैं
अभी कुछ दिन
रही है लेक्चर जिसने
मैं गिनाता
पहले शक्ति यादव की
पी एच डी की है।
हूं
पार्टी के
अरे अभी तेजस्वी
चोपड़ा जी,
तेजस्वी यादव क्या कह
यादव ने कहा कि घर में घुस के
चोपड़ा जी,
रहे थे, उन्होंने कहा था
मारेंगे, चमड़ी उधेड़ देंगे,
सर
सुशील मोदी जी के
नरेंद्र मोदी
मेरा सवाल शक्ति
घर में शादी
की चमड़ी उधेड़ देंगे।
यादव से, उनको बोलने दीजिए।
चोपड़ा जी, चोपड़ा जी, चोपड़ा जी, हाँ, जो प्रधानमंत्री के खिलाफ बोलेंगे उनके हाथ
शादी नहीं होने देंगे उनके यहाँ। ये तो तेजस्वी यादव ने कहा अभी कुछ दिन पहले,
हाँ जी,
काट दिए जाएंगे, हाथ काट दिए जाएंगे।
यहाँ पे आके प्रवचन देते हैं।
है ना कहा, जो जो नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ बोलेंगे वो पाकिस्तान परस्त है।
और आप चमड़ी उधेड़ देंगे, लालू प्रसाद यादव के बेटे चमड़ी उधेड़ देंगे।
नहीं नहीं सुनिए, बिहारियों को बिहारियों को कुत्ता बिहारियों को कुत्ता कहा गडकरी जी ने, और तेजस तेज प्रताप जी ने जो कहा उसको हम लोगों ने अप्रूव नहीं किया, हम लोगों ने हम लोगों ने अप्रूव नहीं किया, हम लोगों ने खारिज किया, हम लोगों ने खारिज किया, अप्रूव नहीं किया, और हम लोगों ने खारिज किया, हमने खारिज हमने खारिज किया, लेकिन बिहारियों को कुत्ता गडकरी साहब ने कहा।
क्या कहा था तेज प्रताप यादव ने, पता है ना आपको? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर इससे शर्मनाक बयान इतिहास में नहीं दिया गया। वो कह रहे हैं कि हम चमड़ी उधेड़ देंगे। बस यही तो स्ट्रेटेजी है, बयान दिलवाएं, माफी मांग ले, अपमान करें, माफी मांग ले। अरे नौबत क्यों आती है, सिखाते क्यों नहीं ऐसे नेताओं को कुछ?
क्या उनसे कार्रवाइयां हुई, कौन सी कार्रवाइयां हुई? जो जो नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ बोलेंगे उनके हाथ काट लिए जाएंगे।
अरे सर
कौन सी कार्रवाई हुई, कौन सी कार्रवाई हुई? ये नसीहत दे रहे हैं। अगर कोई व्यक्ति कार्रवाई करता है, सुचिता का परिचय देता है, तो आपको इसको चुनावी रंग से देख के, चूंकि चुनाव में चुन
ये स्ट्रेटेजी है क्या जयवीर? देखिए ये मैं बार बार इसलिए सवाल उठा रहा हूं। ठीक है सर, एक मिनट सर, आप लेक्चर ना दे। चमड़ी उधेड़ने की बात की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लालू प्रसाद यादव के बेटे ने, इसलिए आप लेक्चर ना दे तो बेहतर है। खैर जयवीर, ये क्यों मैं स्ट्रेटेजी इसलिए बार बार कह रहा हूं क्योंकि एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है।
नहीं नहीं लेक्चर लेक्चर
देखिए कोई पहली बार नहीं है, इत्तेफाक एक बार होता है, बार बार नहीं होता सर। चाय वाला तू चाय बेच और अब ये वाली चीज, तो एक पूरी सीरीज ऑफ इवेंट्स है। इस वजह से कहा जा रहा है कि ये क्या ये स्ट्रेटेजी है, क्या जानबूझकर इस तरह के बयान दिलवाए जा रहे हैं ताकि नैरेटिव बदला जाए या क्या हो?
अमन जी, दो बातें रखूंगा और निवेदन है अपने साथियों से मुझे टोके ना। सबसे पहले ना तो ये स्ट्रैटेजी का हिस्सा था, और जो लोग इस पर राजनीतिकरण कर भी रहे हैं, मैं एक क्षण के लिए मान के सिर्फ एक बहस के लिए, अगर माननीय नरेंद्र नरेंद्र मोदी जो बहुत बड़े आज नेता हैं, वो स्ट्रैटेजी का हिस्सा ही समझ के राजनीतिक फायदा ही उठा के अगर अपने प्रवक्ताओं, खुद मंत्रियों से माफी मंगवा लें तो क्या वो छोटे हो जाएंगे?
हम्म
ये कह दें कि श्री राहुल गांधी को पप्पू कहना, खिलजी कहना, औरंगजेब कहना भाजपा का जो जो कल्चर है उसके खिलाफ है, तो क्या वो छोटे मिल जाएंगे? अगर उनसे पांच दस वोटें उनको एक्स्ट्रा मिल जाती हैं तो ले ले।
जयवीर, आपने शीला दीक्षित का ट्वीट पढ़ा?
पहली बात।
शीला दीक्षित का ट्वीट पढ़ा?
दूसरी बात
एक मिनट, मैंने क्यों कहा स्ट्रेटेजी सुनिए।
दूसरी बात
शीला दीक्षित ने ट्वीट किया है कि कुछ कांग्रेस के नेता राहुल गांधी को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये आप ही के अंदर ही कोई विभीषण है, आप ही की पार्टी के अंदर के कुछ लोग हैं जो राहुल गांधी को नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं सर। इसलिए मैंने कहा ये स्ट्रेटेजी के तहत भी हो सकता है।
स्ट्रेटेजी तो सिर्फ इतनी है, आप जो सोचें कि गुजरात का चुनाव प्रधानमंत्री को गाली देकर नहीं पर विकास पे लड़ा जाएगा, पट्टेदारों के हक के लिए लड़ा जाएगा, सूरत के व्यापारी के लिए लड़ा जाएगा, दस हजार किसानों जो आत्महत्या करें उन पे लड़ा जाएगा। ये व्यक्ति विशेष चुनाव नहीं होगा। हम प्रधानमंत्री की इज्जत करके चुनाव लड़ेंगे। भाजपा राहुल गांधी पे ताने, आपत्तिजनक भाषा और जो करती रहे उस पे लड़े, और जनता इसका हिसाब देगी अठारह तारीख को।
सर नेताओं को समझाएं ना फिर, आप क्यों नहीं समझा पा रहे हैं? नेता क्यों नहीं समझ रहे हैं?
तो आज ये साफ हो गया है, इसलिए आप इसको स्ट्रेटेजी समझे तो ये राजनीति है।
नीच नीच गाली नहीं है क्या सर?
हम प्रधानमंत्री को गाली दे के चुनाव नहीं, अपने मुद्दों पे लड़ेंगे और जीत के दिखाएंगे।
अमन, मैं जवाब दे दूं और विकास पे मैं कुछ कहना चाहूं।
और माफी मांगते रहेंगे। कितनी माफी मांगनी पड़ रही है इस बार गुजरात में आपको? गौरव भाटिया
अरे माफी तो जनता से मांगे नरेंद्र मोदी जी।
जी जी जल्दी से गौरव
सुपारी जैसा शब्द का इस्तेमाल नहीं करूंगा। किसके कहने पे साढ़े छह
सुनिए, मैं
सर, फिलहाल तो आप ही मांगे जा रहे हैं,
गुजरातियों का विनाश कर दिया?
देखिए ये
किसके
छह से सात माफियां
बहुत
कहने पे वो चौदह
मांग चुके हैं आप,
आपत्तिजनक है।
पट्टेदारों के सिर पे गोली
तू चाय बेच पे भी
देखिए,
मारी?
माफी मांगेगी।
माफी राहुल गांधी
किसके कहने पे
एक मिनट आप गौरव को बोल,
मांग रहे हैं, माफी,
वो मेहसाना के किसान को गोली मारी?
जयवीर एक मिनट गौरव को बोलने दीजिए अब।
एक मिनट, माफी मनीष मणिशंकर अय्यर मांग रहे हैं।
किसके कह के नोटबंदी और जी एस टी की दो धारी तलवार चला दी? तो मुझे जो हिसाब देना है, साढ़े छह गुजराती हिसाब लेंगे भाजपा से।
भारतीय जनता पार्टी की जहां तक बात है, सारे वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी, अरुण जेटली जी, राजनाथ सिंह जी, सबने रैली करी, कोई भी ऐसा शब्द नहीं कहा जो आपत्तिजनक हो। मेरे भाई जयवीर अभी कह रहे थे कि छह सौ सात सौ बार उन्होंने राहुल गांधी जी के नाम की चर्चा करी। अरे भैया, आपको तो खुश होना चाहिए कि वैसे तो राहुल गांधी को कांग्रेस में कोई पूछ नहीं रहा, कम से कम उनके नाम की चर्चा तो हो रही है।
गलत। बार वाला किसने कहा? गलत। आपके मुख्यमंत्री रूपाणी ने कांग्रेस अध्यक्ष श्री राहुल गांधी को बार वाला कहा।
और सुनिए जयवीर भाई, बीच में मत बोलो, अच्छा नहीं लगता है। अभी तुम बोले, मैंने बीच में नहीं बोला, आप बोलोगे तो मैं नहीं बोलता हूं, जब मैं बोलने लगता हूं आप बीच में क्यों बोलने लगते हो?
जब आप गलत बयान देंगे तो मैं बीच में बोलूंगा। उन्होंने राहुल गांधी के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा यू इस्तेमाल की।
मेरी बात सुन लीजिए। आपने विकास की बात करी, सुनिए सुनिए, अभी आप विकास की बात कर रहे थे, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जब राहुल गांधी पच्चीस बार चुनावी हिंदू बन के मंदिर जाते हैं तो ये कौन सा विकास का मैसेज है?
नहीं
जब जनेऊ दिखाया जाता है, ये जनेऊधारी ब्राह्मण है, याद रखना, तो कौन सा विकास होता है? आप मान लीजिए कि आप सांप्रदायिक राजनीति करके गुजरात की जनता को बांटना चाहते हैं।
अच्छा, जिस पार्टी के मैनिफेस्टो में राम मंदिर एक चुनावी मुद्दा है, वो कांग्रेस पार्टी को धर्म पे प्रवचन कर रही है।
जब अहमद पटेल के पोस्टर आते हैं और ये कहा जाता है, सुन लो जयवीर, सुन लो, सुन के फिर जवाब देना, सोच समझ के।
वाह! जिस जिस पार्टी के मैनिफेस्टो में राम मंदिर एक चुनावी मुद्दा है, वो आज दूसरी पार्टियों को कह रही है
मेरे प्रश्नों में कुछ ना कुछ आपको दिखेगा, फिर जरूर जवाब
जयवीर एक मिनट सुन
मंदिरों पे लेके
देना।
लीजिए सर,
राजनीति कर रहे हैं।
जब अहमद पटेल के पोस्टर आते
आपके नेताओं ने सुनने वाले काम ही किए, एक मिनट
पैंतीस वर्ष से
हैं
सुन लीजिए जयवीर।
भाजपा के राम मंदिर का विषय है, रामलला का हाथ सिर्फ चुनाव के वक्त आप पकड़ते हैं और सांसद और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाके वो भूल जाते हैं।
जिसमें मुस्लिम समुदाय से कहा जाता है, देखिए अमन, अगर मुस्लिम समुदाय को अपील करना वायलेशन है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की, आपने पोस्टर लगवाए, गुजरात में क्यों लगाए?
गौरव भाटिया जी, आप मुझे बताइए गुजरात का कौन सा समाज का हिस्सा आज विरोध नहीं कर रहा?
क्या वो विकास है? आप बताओ।
पट्टेदार, व्यापारी, महिला, युवा, नमक का काम करने वाला व्यापारी, सबका आज एक ही नारा है,
और एक बात और कहूंगा, मणिशंकर अय्यर ने आपके ताबूत में आखिरी कील ठोकी है, ये कील
आप लोग
कमल की
बहुत दर्द
एक दूसरे के
भूल
करेगी।
बयान गिनाते रहेंगे।
फूल
सर एक से
आपका ये जो
हमारी भूल।
सवाल पूछा है, एक मिनट। जयवीर आपको पूरा मौका दिया गया, आप दो मिनट के लिए चुप रहे हैं सर, पूरा मौका दिया गया आपको जयवीर, बोलने दीजिए गौरव को, आप बीच में बोले जा रहे हैं।
last nail in your coffin has been put by Mani Shankar Aiyar. अठारह तारीख।
जयवीर एक मिनट प्लीज, रिक्वेस्ट है आपसे, पूरा मौका आपको दिया गया है sir, please. Gaurav
Aman, thank you so much and I do expect the same courtesy from my younger friend Jaiveer. But ठीक है, कांग्रेस ने कहा होगा कि आप बीच में चिल्लाते रहिए, भारतीय जनता पार्टी।
जल्दी जल्दी गौरव जल्दी प्लीज।
मैं केवल इतना कहता हूं कि पच्चीस मंदिर जाना विकास नहीं हो सकता, जनेऊ दिखाना विकास का मैसेज नहीं हो सकता। और हार्दिक पटेल, जिग्नेश, बाहर से नेता ला के रिजर्वेशन आरक्षण की बात करना जो संविधान के तहत नहीं है, ये विकास नहीं हो सकता। समाज को बांटने का काम कर रहे हैं और मणिशंकर अय्यर ने अपने हथौड़े से आखिरी कील इनके ताबूत में ठोक दी है। अट्ठारह तारीख को नतीजे आने दीजिए, बहुत दर्द होने वाला है राहुल गांधी को। विकास पागल नहीं हुआ है, कांग्रेस पार्टी की विचारधारा आज भटक गई है, केवल यही बात है और ये समझने की जरूरत है।
ठीक है ठीक है गौरव, अब एक मिनट। जयवीर जी एक खबर ये भी आ, एक मिनट, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, एक खबर ये भी है, ये भी आ जाइए कि आप लोग अब मारपीट पर भी उतारू हो गए हैं। गाली गलौज से बात नहीं बनी तो स्वामीनारायण मंदिर के पुजारी हैं, मुख्य पुजारी, वो कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूं सर, वो कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने हमला करवा दिया उन पर, बीजेपी के नेता का प्रचार कर रहे थे वो। मतलब गाली गलौज, मारपीट, इन चीजों से चुनाव जीतेंगे अब आप लोग गुजरात में?
अमन जी, अमन जी, अगर आज चैलेंज दे देता हूं आपके शो पे, अगर कांग्रेस पार्टी का कोई भी सदस्य जिसने ऐसी हरकत की है तो पुलिस इनके हाथ में है, एफ I R कीजिए, जेल के पीछे डालिए।
पुलिस चुनाव आयोग के हाथ में है,
जब तक जो आरोप साबित नहीं होते तो आरोपों को आरोप तक सीमित
पुलिस चुनाव
वहां चुनाव जयवीर
रखिए। दूसरा, भाजपा
सर वो पुजारी हैं,
वहां पे चुनाव आयोग है।
का युवा नेता आज भी जेल में है, राहुल गांधी पे जानलेवा हमले के करने का भूल गए, पत्थर मारे थे।
वो झूठ नहीं बोलेंगे, अस्पताल के बेड पर वो लेटे हुए हैं, वो वहां पे झूठ नहीं बोलेंगे सर। इतना मत गिरिए, इतना तो कम से कम उन पर उन पर विश्वास रखिए, हैं सर, वो अस्पताल के बेड पर लेट कर वो बोल रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के लोग थे जिन्होंने हमला किया।
तो अगर कांग्रेस पार्टी के सदस्य हम इस इस हरकत की निंदा करते हैं और अगर कोई भी इसके पीछे है कार्रवाई हो, जेल में डालो। और मुझे हैरानी नहीं होगी, कल को मालूम होगा कि भाजपा के खुद ही कुछ लोग कांग्रेस पार्टी का झंडा लेके पहुंच गए हमला करने के लिए।
सर
बौखलाहट हार की इतनी बढ़ गई है कि जो उनके पैंतरे हैं, हिंसा के पैंतरे आज अपने ही कैंडिडेट और अपने ही प्रचारक पे लगा दिए।
जयवीर, क्या हो रहा है? क्यों इतना अफसोस जाहिर करना पड़ रहा है? क्यों इतनी माफिया मांगनी पड़ रही है? हो क्या रहा है? इतने सेल्फ गोल्स आप लोग कर रहे हैं, अपने नेताओं को समझाइए, इतने सेल्फ गोल किसी किसी चुनावों में कांग्रेस पार्टी इतनी माफिया मांग रहे हैं अब आप लोग।
किस बात की माफी? अगर प्रधानमंत्री पद की हम इज्जत करते हैं तो हम माफी मांगने से छोटे नहीं हो जाते। अगर आप सोचते हैं ये माफी मांगना प्रधानमंत्री से गलत है, उनकी इज्जत रखना गलत है, तो हम ऐसे सौ बार माफिया मांगेंगे।
अभी मांगी आपने कि अगर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने हमला किया तो मैं माफी मांगता हूं।
भाजपा की तरह हम गाली गलोच देने को गर्व नहीं समझते।
जयवीर कह रहा है सौ बार गलतियां करेंगे। जयवीर जयवीर कह रहे हैं हम गलतियां करते रहेंगे, माफी मांगते रहेंगे।
भाजपा की तरह श्री राहुल गांधी को हमेशा गाली देना हम अपना फुल टाइम प्रोफेशन नहीं समझते।
मतलब ये नहीं कह रहे कि हम गलतियां नहीं करेंगे, वो कह रहे हैं हम सौ बार गलतियां करेंगे, सौ बार माफी मांगेंगे।
अगर आपको लगता है मुझे सौ बार प्रधानमंत्री से माफी मांगनी पड़ेगी तो हम मांगेंगे। ये हमारा
अवनिजेश
ये नहीं कह रहे कि हम गलतियां
कल्चर है, यही हमें
अवस्थी जी,
नहीं करेंगे।
सिखाया जाता है बड़ों की इज्जत करना, और हम छोटे नहीं हो
एक मिनट, ठीक है, और भी गेस्ट हैं। अवनिजेश अवस्थी जी, ठीक है ठीक
जी अमन, मैं
गए।
है गौरव एक मिनट, जयवीर एक मिनट।
एक कुछ बात जोड़ना चाहता हूं।
अवनिजेश अवस्थी जी, क्या आपको भी लगता है ये प्लॉट है, ये स्ट्रेटेजी है और ये जानबूझकर किया जा रहा है? बार बार इस तरह के हमले, अपमान माफी, अपमान माफी, अपमान माफी, इतनी माफिया, क्या ये स्ट्रेटेजी है?
नहीं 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 वो उसका भाई मनीषा मणिशंकर अय्यर तो उस ग्रुप उस ग्रुप में ही थे भाई।
क्या ये प्लॉट है क्या?
मणिशंकर अय्यर तो कांग्रेस का वो ग्रुप ही था स्ट्रेटेजिशियन का, वो तो उसका हिस्सा थे स्ट्रेटेजी का, उस ग्रुप के हिस्सा थे कि नहीं थे वो? ये तो बड़ी साफ सी बात है।
जी, जुलाई में जो बना था कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजिस्ट ग्रुप जी, पांचवें नंबर पर नाम है उनका, मैंने भी पढ़ा है
ये तो उसी ग्रुप का मणिशंकर अय्यर कांग्रेस के उसी ग्रुप में तो थे जो स्ट्रेटेजी स्ट्रेटेजिक ग्रुप था उनका। वो तो मणिशंकर अय्यर उसके एक मेंबर थे और शायद हो सकता है कन्वीनर भी हो, मुझे मालूम नहीं है इसलिए मैं, लेकिन कम से कम उस ग्रुप में जरूर थे। और मुझे अब तक ये जवाब नहीं मिला कि जयवीर, मुझे एक बार सवाल एक एक जवाब एक सवाल का जवाब दो, क्योंकि वो <clears throat> कि अब तक आपने अगर चुनाव नहीं था तो आपने संजय निरुपम जिसने कहा था कि सर्जिकल स्ट्राइक फेक है, सर्जिकल स्ट्राइक फेक है, और ये पाकिस्तान के अखबारों में हेडलाइन बनी, Congress leader says surgical strike is fake, कोई कार्रवाई नहीं, कोई कार्रवाई नहीं।
जी।
हिंदुस्तान का सेना अध्यक्ष सड़क छाप गुंडा है, कोई कार्रवाई नहीं। क्यों? क्योंकि तब चुनाव नहीं थे और अब चुनाव है इसलिए कार्रवाई करते हैं और कहते हैं हमने पहल की है। मैं कितने आपको गिनाऊं, और मैं राजनीतिक नहीं बता रहा हूं, मैं देश की सुरक्षा से जुड़े हुए मसले बता रहा हूं, मैं राजनीतिक वक्तव्यों की बात नहीं कर रहा हूं, राजनीतिक व्यक्तियों के प्रति बात नहीं कर रहा हूं, मैं देश की सुरक्षा के लिए कह रहा हूं कि देश की सुरक्षा के लिए खत, कितने खतरनाक वक्तव्य थे ये।
मतलब चुनाव देखकर कार्रवाई की जा रही है क्या जयवीर? देखिए ये इंप्रेशन बन रहा है, हो सकता है आप कह दें कि ये गलत है, हो सकता है ये गलत आप कह दें, लेकिन इंप्रेशन, पॉलिटिक्स कहते हैं is all about perception. एक मिनट जवाब देने दीजिए उनको। जयवीर देखिए, कम से कम परसेप्शन इस तरह की बन जाती है, हो सकता है आप कह दें ऐसा नहीं है, लेकिन परसेप्शन इस तरह की बन जाती
अब
भाई है नहीं तो ऐसा बताए ना क्या हुआ, जवाब दें
है कि चुनाव आते हैं तो ही कार्रवाई होती है, वरना आप हमले करते रहें।
उत्तर दे दूं,
जवाब देने दीजिए, एक मिनट बोलने दीजिए उनको। जी बोलिए आप जयवीर, बोलिए आप।
मैंने इनको टोका नहीं, उत्तर दे देता हूं जी।
जी, बोलिए बोलिए।
देश की सुरक्षा पे संघ के देश की सुरक्षा पे संघ के सदस्य बहुत प्रवचन कर रहे हैं। जब कश्मीर के चुनाव में पाकिस्तान को जम्मू और कश्मीर के चुनाव के लिए शुक्रिया अदा किया गया।
भाई, इसको प्रवचन की बात मत करिए, आप आप सवाल का जवाब दीजिए। आप आप मुझ पे उंगली उठा देश की सुरक्षा पे
आसिया
नहीं, इसमें प्रवचन की
आपने क्या कार्रवाई की है बताइए,
अंद्राबिया को बेटी बचाओ का
क्या बात है? आप
जिसमें सेना
पोस्टर लगा के संबोधित
बताइए, ये बड़ा ही वाजिब प्रश्न
अध्यक्ष को सड़क छाप गुंडा कहा,
किया गया,
पूछा है अग्निवेश जी
वो बताइए आप।
आईएसआई में लाल कालीन बिछा के
ने, आप इस पे
अरे अरे
आईएसआई का
जवाब दीजिए ना जयवीर,
आप
पठानकोट स्वागत किया गया,
इधर उधर क्यों जाते हैं?
अरे आप सड़क छाप गुंडा कहने वाले को आपने क्या किया?
पाकिस्तान डे पे जाके बिरयानी शकी गई, तब राष्ट्रवाद नहीं याद आ रहा था।
अरे आप सड़क छाप गुंडा कहने वाले
प्रश्न प्रश्न का
भाजपा के
के खिलाफ आपने क्या
उत्तर इधर उधर
सदस्य
कार्रवाई की?
घुमाना नहीं हो सकता।
I T cell के मेंबर मध्य प्रदेश ध्रुव आईएसआई के लिए जासूसी करते पकड़े गए, तब राष्ट्रवाद का ध्यान नहीं आ रहा था।
सड़क छाप गुंडा कहने वाले के खिलाफ आपने क्या कार्रवाई की? यार देखो अमन, यार क्या बात है, ये
प्रोफेसर साहब
अमन
ये कहां से उठा लाए
बोलिए,
अमन
किस आदमी को? आप बोलते कुछ और है,
जब नवाज शरीफ की शादी में जाके बिरयानी
अमन, मैं
बोलता कुछ और है, आप
शक रहे
ठीक है, चलिए,
समझता हूं
पूछते
थे, कर्नल महादीप
चर्चा
कुछ और है, वो
की
मेरे
बोलते कुछ
से भटका रहे
ख्याल से
और है।
हैं, कांग्रेस
चिता जल रही थी, तब
यही जवाब है आप लोगों के
को महारत हासिल
राष्ट्रवाद का
पास।
ये कहां से है ये?
है।
कांग्रेस कहेगी
ध्यान नहीं आ रहा था?
आप पूछेंगे
बीजेपी, बीजेपी कहेगी कांग्रेस। अच्छा एक मिनट,
बोलिए,
आप
आखिरी सवाल मेरा शक्ति
नहीं
पूछेंगे कोई और
यादव
आ रहा था।
प्रश्न
जी से है। एक मिनट सर, आप
कार्रवाई की है,
उत्तर मिलेगा कोई और।
सभी एक मिनट के लिए चुप हो जाएं सर।
करेंगे, आप जैसे हाथ
शक्ति यादव जी, मेरा
घुस के मारा
पे हाथ धर के नहीं
आपसे सवाल है,
पाकिस्तान को,
बैठे जाएंगे।
क्या
घुस के मारा
हम अपने
कार्रवाई आप लोग करेंगे?
सर्जिकल स्ट्राइक
प्रवक्ताओं को ये।
तेज प्रताप यादव लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चमड़ी उधाड़ देने की बात उन्होंने की थी, आप लोगों ने क्या किया?
की, पठानकोट के बाद घुस के मारा पाकिस्तान।
आप लोग यहां पर बैठकर लेक्चर दे रहे हैं, उन्होंने प्रधानमंत्री की चमड़ी उधेड़ देने की बात की थी, क्या किया था आप लोगों ने?
आप ले, आप आप लेक्चर्स पहले तो बंद करें तो बताते हो। हम लोगों ने उसका खंडन किया, मैंने on behalf of the Tej Pratap मैंने उसे कहा कि मैं वापस लेता हूं एक किसी भी कीमत पर ऐसे शब्द को।
बस बढ़िया है, माफी मांग लीजिए, खंडन कर लीजिए,
चोपड़ा जी चोपड़ा जी सुन लीजिए, अरे सुनिए चोपड़ा जी, लेकिन बिहारियों को कुत्ता कहा उन लोगों ने क्या किया, हाथ काट लेंगे उन लोगों ने क्या किया, देश सुन लीजिए सुन लीजिए ना, अरे चोपड़ा जी, अरे चोपड़ा जी सुन लीजिए, देश में किसान मर रहे हैं भूखों, अरे युवा रोजगार के लिए तरस रहे हैं, देश देश भटकाव के प्रभाव पर है, इसमें तो कोई मुद्दा पे बहस नहीं।
सस्पेंड करिए ना सर, पार्टी से निकालिए, कार्रवाई करिए, इस्तीफा दिलवाइए। मणिशंकर अय्यर को सस्पेंड किया गया है, आप क्यों नहीं इस्तीफा दिलवाते हैं? कार्रवाई करवाइए ना, क्यों नहीं हिम्मत होती है किसी की तेज प्रताप यादव के खिलाफ बोलने की? आप बस आप किसान पे पहुंच जाइए, ठीक है।
ये ये, ये सीधे कि अरे युवा युवा भटकाव के रास्ते पर इस पे बहस नहीं होती, लोग रोजगार के लिए तरस रहे, बहस नहीं होती।
अच्छा, कि, किसान तड़प रहे इसलिए प्रधानमंत्री की चमड़ी उधेड़ेंगे आप, इसलिए प्रधानमंत्री की चमड़ी उधेड़ेंगे आप।
अब ये और और अरे चमड़ी नहीं, उन्होंने कहा कि जो आवरण जो उन्होंने आवरण पहन करके बदले की कार्रवाई की है।
कम से कम भाषाई मर्यादा थोड़ी रखें, ठीक है। चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप सभी का, जयवीर, गौरव, केतन, अवनिजेश जी और शक्ति यादव जी, बहुत बहुत शुक्रिया। गुजरात में चुनाव है लेकिन अब सुपारी पॉलिटिक्स हो रही है। ये बार बार कांग्रेस के नेता खुद मुझे बता रहे हैं, मैं एक महीने से यहां पर हूं, कांग्रेस के नेता खुद मुझे बता रहे हैं कि हम क्या करें भाई, नेता खुद हराने पर तुले हैं कांग्रेस पार्टी को, खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। कल सुबह आठ बजे से वोटिंग है और सुबह छह बजे से उन्नीस जिलों की जो सीटें, नवासी सीट्स हैं, उनासी सीटें, उस पर जरूर देखिएगा Zee News की सबसे बड़ी कवरेज, क्योंकि तमाम रिपोर्टर्स चप्पे चप्पे पर पहुंच चुके हैं। मैं राजकोट रहूंगा, आपसे मिलूंगा आपसे सुबह छह बजे से Taal Thok Ke में। मेरे साथ अभी फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।